हेलो एवरीवन, अभी हम बना रहे हैं jhuri aalu bhaja. तो इसकी रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर कर रहे हैं। तो सबसे पहले हमने आलू लिए हैं दो, उसको कद्दूकस कर रहे हैं।
कद्दूकस कर ली हूँ और एक बर्तन में हम साफ पानी लिए हैं। तो ये अच्छा वाला पानी है तो इससे हम धो ले रहे हैं और ये गंदा पानी निकाल लेंगे और अच्छे से धोएँगे इसको, तीन से चार बार धोएँगे। पूरा आलू साफ जैसे दिखे, पूरा वाइट जैसे दिखे उस टाइप का। तो ये पानी को गिरा देंगे, फिर से लेंगे, ऐसे ही तीन चार बार धोएँगे आलू को। ऐसे ही इसको हम तीन से चार बार धो लिए हैं और उसके बाद हम फिर से उसी प्रकार ठंडा पानी थोड़ा फ्रिज में रखे हैं हम, उसको निकाल के फिर इसको पंद्रह मिनट तक ऐसे ही ढक के रख देंगे और इसके बाद इसको छान लेंगे। हम पंद्रह मिनट तक तो इसको ढक के रखे थे और इससे मतलब अच्छा कुरकुरिया टाइप का होगा, ज़्यादा अच्छे से धोएँगे तो आलू को, और ठंडा पानी से इसीलिए धोए हैं हम। और फिर इसको हम थोड़ा सा धूप में सुखाए हैं कि ये लेंगे, साफ कपड़ा लेंगे और साफ कपड़ा लेने के बाद इसमें हम आलू को सारा डालेंगे और सारा आलू आलू का पानी हम निकाल लेंगे। ऐसे निचोड़ लेंगे इसको बांध के। और इधर हम तिल सुखाए हैं, बनाएँगे तिल लड्डू। तो इस प्रकार से आलू में जितना भी पानी था सारा निकल चुका है इस कपड़ा में। तो उसको थोड़ा सा धूप में देंगे पाँच मिनट तक। तो उसके बाद हम ऐसे ही फैला दिए हैं, पाँच मिनट सूखने देते हैं। तो यहाँ पर हम करी पत्ता लिए हैं और दो सूखा मिर्च और दो ऐसे ही मिर्च। तो यहाँ पर बादाम भी हम थोड़ा सा लिए हैं। तो यहाँ पर कढ़ाई में हम थोड़ा सा ऑयल देंगे। तो यहाँ पर हम तेल दे दिए हैं, तेल को थोड़ा सा गर्म होने देंगे। उसके बाद हम मिर्चा दे रहे हैं। तो मिर्चा देने के बाद करी पत्ता देंगे। तो इसको थोड़ा सा जलने देंगे। उसके बाद बादाम दे देंगे यहाँ पर। तो इसको थोड़ा सा भूनेंगे बादाम को। तो इसमें हम थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे। तो ये भून चुका है, लगभग लग रहा है। तो इसको अभी हम निकाल लेते हैं और थोड़ा सा इसको ठंडा होने देंगे। फिर एक कढ़ाई में हम थोड़ा सा ऑयल लिए हैं, वही कढ़ाई में लिए हैं। और ये आलू सूख चुका था, पाँच मिनट हो चुका था, तो इसको हम ले आए हैं। और आप देख सकते हैं कितना अच्छा दिख रहा है, सारा पानी निकल चुका है। तो इसको अभी हम तेल में देने वाले हैं, इसको फ्राई करने वाले हैं। और बहुत ही स्वादिष्ट लगता है ये रेसिपी। और होटल में जिस तरह का टेस्ट लगता है उसी प्रकार घर में भी आप बना सकते हैं। बहुत ही स्वादिष्ट सारा आलू यहाँ पर छोड़ेंगे थोड़ा थोड़ा करके।
प्रकार हम रेसिपी।
तो इसको थोड़ा ब्राउन होने देते हैं, तब तक चलाते रहेंगे। तो इसका कलर देखिए चेंज हो रहा है। तो ये हो चुका है, अभी इसको निकाल लेते हैं। इस तरह का कलर का होगा, ये थोड़ा ज़्यादा हो गया शायद मेरे को लग रहा है। तो इसको थोड़ा हल्का और हल्का रहेगा कलर, भुनेंगे। तो सारा इस प्रकार से भुनेंगे। देखिए इसका कलर अच्छा है, इस तरह का होगा। और आगे वाला थोड़ा जल गया लगा मेरे को। तो इसी प्रकार बनाएँगे। फिर यहाँ पर बादाम और ये जो मिर्चा उर्चा भून के रखे थे उसी को यहाँ पर मिला लेंगे, सबको मिक्स कर लेंगे। नमक आलू में नहीं देंगे, थोड़ा लास्ट में चाट मसाला आप दे भी सकते हैं, नहीं भी। और ये बहुत ही स्वादिष्ट रेसिपी है, तो ज़रूर अपना घर में बनाइए और खाइए, बहुत ही अच्छा लगा लगेगा आप लोगों को। और ये आप रख भी सकते हैं पंद्रह दिन दस दिन तक। स्पेशली बच्चा लोगों को ज़्यादा पसंद आएगा ये चीज़, बनाइए अपना घर में। तो आज का रेसिपी आप लोगों को कैसे लगा कमेंट में ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय।